नमस्कार दोस्तों, health tec चैनल पे आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम आपको mega cv drops के बारे में जानकारी देंगे। इस वीडियो में जानेंगे कि इसका इस्तेमाल किन किन समस्याओं में किया जाता है, इसको कैसे इस्तेमाल करना है, इसके डोज के बारे में, इसकी market price, content, side effect, इन सब के बारे में पूरी जानकारी देंगे। तो फ्रेंड्स, कृपया वीडियो को पूरी देखें ताकि आपको mega cv drops के बारे में अच्छी तरह से जानकारी मिल सके। तो फ्रेंड्स, mega cv drop इसके मार्केट प्राइस की बात करें तो अट्ठावन रुपये इसकी मार्केट प्राइस है। और फ्रेंड्स, ये जनवरी 2020 का बना हुआ है और दिसंबर 2022 में इसकी एक्सपायरी है। फ्रेंड्स, इसके कंपनी की बात करें तो इसको अरिस्टो कंपनी के द्वारा बनाया जाता है, जो कि बहुत ही अच्छी कंपनी है। तो फ्रेंड्स, यह syrup आपको हर एक मेडिकल स्टोर पे बहुत ही आसानी से मिल जाएगा। तो आइए जानते हैं इसके फ़ायदे के बारे में। तो फ्रेंड्स, यह छोटे बच्चों के लिए होता है जो कि ज़ीरो से एक साल तक के होते हैं। इसके कंटेंट की बात करें तो इसमें amoxycillin और potassium clavulanate होता है। फ्रेंड्स, इसके प्रत्येक एम एल में amoxycillin जो कि 80 एम जी में होता है और potassium clavulanate जो कि ग्यारह दशमलव चार एम जी में होता है। तो फ्रेंड्स, ये बहुत ही बेहतरीन एंटीबायोटिक है जो कि बैक्टीरिया के विकास को रोकती है और बैक्टीरिया को मारती है। तो फ्रेंड्स, बैक्टीरियल इन्फेक्शन बच्चों में हो जाता है तो उसको ठीक करने के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है। जैसे कि बच्चे को बुखार हो गया, खांसी आ रही हो या टांसिल हो गया हो या गले में सूजन या इन्फेक्शन हो गया हो तो इन सबको ठीक करने के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है। इसके अलावा फ्रेंड्स, कान में किसी भी प्रकार का इन्फेक्शन हो गया तो उसको भी ठीक करने के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है। इसके अलावा फ्रेंड्स, आँख में किसी भी प्रकार का इन्फेक्शन हो गया या दांतों में किसी भी प्रकार का इन्फेक्शन हो गया या मसूड़ों में, तो इन सबको ठीक करने के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है। इसके अलावा फ्रेंड्स, श्वास नली में या फेफड़ों में कहीं पे सूजन या इन्फेक्शन हो गया हो तो उसको ठीक करने के लिए भी इसका इस्तेमाल किया जाता है। इसके अलावा फ्रेंड्स, अगर बच्चे को यूटीआई प्रॉब्लम है, यानी कि यूरिन ट्रैक्ट इन्फेक्शन है, पेशाब में जलन हो रही हो या बार बार पेशाब हो रहा हो, तो इन सबको भी ठीक करने के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है। इसके अलावा फ्रेंड्स, बच्चों को कहीं पे चोट लग गई हो जिसमें ब्लीडिंग हो रही हो या फोड़ा फुंसी हो गया हो तो उन सबको भी ठीक करने के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है। और फ्रेंड्स, बच्चों को स्किन में कहीं पे इन्फेक्शन हो गया हो तो उसको भी ठीक करने के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है। इसके अलावा फ्रेंड्स, बच्चों के हड्डियों में कहीं पे इन्फेक्शन हो गया हो तो उसको भी ठीक करने के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है। बहुत ही बेहतरीन एंटीबायोटिक है जो कि बैक्टीरियल इन्फेक्शन को ठीक करती है। तो फ्रेंड्स, आइए जान लेते हैं mega cv drops के डोज के बारे में। तो अगर बच्चा ज़ीरो से लेके दो महीने तक का है तो उसको आधा एम एल या छः बूंद दिन में दो बार दे सकते हैं। और अगर बच्चा दो महीने से ऊपर है और एक साल के अंदर है तो उसको आप एक एम एल दिन में दो बार दे सकते हैं, सुबह और शाम। तो फ्रेंड्स, इस तरह से इसका इस्तेमाल करें। इसको लेने से पहले अपने डॉक्टर से परामर्श ज़रूर ले लें, तभी इसका इस्तेमाल करें। और डोज के बारे में अच्छी तरह से जानकारी ले लें, क्योंकि डोज जो है एज और वेट के हिसाब से अलग अलग होता है। तो डोज के बारे में अच्छी तरह से जानकारी लेने के बाद ही इसका इस्तेमाल करें। और फ्रेंड्स, कुछ साइड इफ़ेक्ट की बात करें तो इसके जो साइड इफ़ेक्ट हैं, दस्त की समस्या हो सकती है, सर दर्द हो सकता है और फ्रेंड्स जी मचलाना, उल्टी होना और कुछ एलर्जिक प्रॉब्लम भी हो सकते हैं, जैसे कि शरीर में खुजली होना, लाल दाने निकलना, ये सब समस्याएं हो सकती हैं जो कि किसी किसी को होती हैं, सबको नहीं होती हैं। तो फ्रेंड्स, इसको लेने के बाद अगर ऐसी कोई समस्या होती है तो इसको बंद करके अपने डॉक्टर से संपर्क कर लें। तो फ्रेंड्स, ये थी हमारी आज की जानकारी mega cv drop के बारे में। आशा करता हूँ कि वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें। साथ में बेल आइकन को भी दबा लें ताकि हमारी आने वाली हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे और दवाओं के बारे में जानकारी मिलती रहे। तो फ्रेंड्स, मिलते हैं फिर अगली वीडियो में नई जानकारी के साथ।